पर पर जो बहुत जो एक रहुत दुन पीरों को की गई तक जो वत नियान उपर होते वलिदान है रख्त रंजित धरा जिनको पुस्पित किया ये से बेटों पे जननी के अभिमान है तो गीत गाई दिशाए बंदे मा तरब जी सिल्दु सरिता की लहरे रुकी ना कभी तो राणा सिवास है मा की दो दी भरी बिस्वजई पता का जुकी ना कभी तो राणा सिवास है मा की दो दी भरी बिस्वजई पता का जुकी ना कभी एच्छे तरजवा तरजवा वह बाकासी भई वतन के लिए सर की अब वतन के लिए सर कताते चलें वतन के लिए सर गताते चलेगे कि अरे वतन के लिए सर गताते चलेगे कि अब गगन में तिरंगा पुराते चलेगे कि अरे गगन में तिरंगा पुराते चलेगे अब सुना गाना कही स्टोरी शुरू हो गई प्रप्रदेश तकल चल पुरिय का गावन लाई प्रवही बीबी रावट गोरा नीचकानी था आरे छगोली पिष्टल में हर दम रखता दुशासन हज्जारो ज्रोपदियों को नूट तरे शाशासन आरे उठाया सर कोई तो उसे मार देता था हुकुमत अंग्रेजी पोई न यह सलेता था रोही सीता दशानन उठाये जाता था जतायू बोला तो फासी चढ़ाए जाता था ए भाईया बात सुन लीजिए मद्ध प्रदेश के अंदर कंचन पुरगाओं कंचन पुरगाओं ऐसा था जिसमें हर जात तुले दुर्वास करते थे और वही बगल में एक अंग्रेजों का माना जाना अधिकारी जिसका नाम था बीवी रावट बीवी रावट अयास किसम का था अपने रिवालवर में हमें साथ छे गोलिया रगता था और वो रिवालवर कंधे में टांग करके उसी कंचन पुरगाओं में जाता था दोस्तों उनकी इजट लूड करके छोड़ देता था पीवी रावट अपने रिवालवर को कंधे में टांग कर उसी कंचन पुरगाओं में जाता था अपने रिवालवर की गोलियों से गाउवालों को जरवाता था धुमकाता था और उन गाओं की नई नई बहु बेटियों को नई नई लड़कियों को बीच बीच कर अपने बंगले में ले जा करके और उनकी इजक लूटर के छोड़ देता था कमचनपुर के लोग देखते थे कि हमारी बहू बेटियों को हमारे घर की लर्कियों को लिये जा रहा है और हमारे आख के सामने इज़त लूट लेता है लेकिन कोई भी उसके रिवालवर की गोलियों के डर से नहीं बोलता था कोई भी उसके रिवालवर की गोलियों के डर से नहीं बोलता था अगर कोई बाजू उठाया तो बाजू कलम कर दिया जाता था अगर कोई कदम बढ़ाया तो कदम काट लिया जाता था अगर कोई यावाज लगा तो गोली का सिकार बना दिया जाता था ये था बीवी रावट का तंक मेरे दोस्तों बहुत दिन गुजर जाने के बाद उसी गाउ का ये कसी साल का बुढ़ा जिसका नाम था ठाकुर दुर्विजे सिंग एक दिन अपने गाउवालों के मीटिंग उलाए और ठाकुर साथ ललकार करके विश्ञाता का एक युछ घुग कि अरे पीतरी कले या जुलनी आए बालाँ पीतरी कले या आया है एक मलाँ और मलाहिन दूने परानी बहुत गरीब रहलें मलहिनिया कहले कि ए दुलाह ज़्यूने चानी के गहना पहिन के जवकावत है और हमने खाती गरीबी में फितरी के नथुनी लिया देता तो वही के पहिन के अपने करेजा के साथ बुताये लेते काला रे सोना क्यानी के नश्वणी काटे करें जुलन ये बालन कहला है ये तोना सुकुरार चीज का मांगा थी ता हमके मच्छरी के काटा के भी जुलें नगा बन पाई कहला तो ये चीज और सस्ती लेते आया जो रोज कामे आवे लेते का मतोला कि अरे मच्छरी के काटे का नधूनी आए बाला ये तो आप लोगों के मनोन्यार के ये तर्ज रही लेकिन गाने का भाव अस्तल गावे लेकिन आए बाला ये सीसाल का बुढ़ा धाक दूर्वृजे सिंगार्व की मीटिंग धूलाए और गावानो को राकार दिये कैसे कि ठाकुर सहाब बोले तब ठाकुर सहाब बोले तब बचनम ये बाबू recovered हमैं के चय्येमे अब जळानम ये बाबू अरे 80 साल का बुढ़ा गावानों को लरकान दिया कि मेरे गाव के लोगों कान खोड़ कर सुन दो हमारे वाप के सामने बीबी रावट हमारे गाव की बहु बेखियों के ले जाकर इज़त लूट कर छोड़ देता है लेकिन केवल हमदर के मारे इसलिए नहीं बोल पाते हैं कि उसके रिवालोर में छे गोलिया है तो आज मैं तुम लोगों को इसलिए ही कठा किया हूँ कि तुम लोगों से एक चीज मागना चाहता हूँ अरे वो यसी साल का बुंठा ठाकुर दुर्विजे सिंगा वालो को ललकार ठाकुर उठो नौ जवानो ये घर घर का रावाइट मजनू बना है अरे भारत है भाई बहन भारती है बधालो कहन आज कैसी बला है तो मुझे छे जवानों की आई जरूरत और छे गोली खाने की अथी महूरत अरे कोन माई का लाल देगा जवानी पहू बेटियों का बचाएगा पानी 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 है कोई माई का लाल मेरे गाओं के अंदर मेरे गाओं से मुझे छे जवान चाहिए अपने सीने में छे गोलिया बीबी रावर्ट की खाकर सहीद होने के लिए अगर मेरे गाउसे छे जवान बीबी रावर्ट के रिवालवर्ट की गोली खाकर के शहीद हो जाते है उसकी रिवालवर गोलियों से खाली हो जाती है तो हम बचे हुए लोग उसे लाठी से मारते मारते खत्म कर देगे लेकिन कोई भी माई का लाल गोली खाने के लिए नहीं तयार हुआ तो था कुर्दुरी जैसिंग को कहना पड़ा कैसे तनी बरिके दिया की अरे खुनों की कौन होली खेलेगा अरे यहावर लाठी वहावर है दुश्वन की गोली की कौन होली आय अवना च्योवा है दुश्वन की गोली कौन होली खेलेगा आय मेरे देश की धर्ती मेरे देश की धर्ती सो ना उगले उगले हीरे मोती मेरे देश की धर्ती मेरा नाम हो सीधी साधी बोली मेरा सीधा साधा काम हो मैं हूँ बला यल बेला अरे मेरे दोस्तों जब कोली नहीं तयार हुआ गोली खाने के अपने सीने में तो ठापुर्दुर विज्ये सिंग धिकार तो हुए गावालों को कहते हैं कि अरे मेरे गाव के लोगों लानत है तेरी जवानी को धिकार है तेरी जवानी को ऐसे कहे कि धिकार है हम को ऐसी जवानी कि जो यह अपनी घर की बचाए न पानी अरे कहां भारत माता करेगी यह आसर अरे अब बुहाउती में ठाकुर लड़ेगा फुलासा अरे खतम कर देगा उस पापी की गोली और खेलेगा ठाकुर यह फूनों की होली तो मेरी लासगीरे न देना सहारा मेरी पीट पीछे ख़ड़ा दो जुझारा ठीक है अगर मेरे गाउंसे कोई जवान नहीं तयारे सीने में गोली खाकर सहीध होने के लिए तो यह असी साल का बुढ़ा ठाकुर दुर्विजे सिंग छे गोली अपने सीने में खाएगा खून की होली खेलेगा लेकिन मेरे गाउंसे केवल दो जवान इसलिए तयार हो जाए कि मेरे पीट के पीछे ख़ड़ा होकर के इशारा किये रहे ताकि जब बीबी रावट की गोली आकर के मेरे सीने में लगे तो मेरे लाश गी रिये ले अगर दो जवान ऐसे करते तो छे गोलिया मैं अपने सीने में खाऊँगा बजी बशवाब था कुर्दुरुविजे सिंग जब ललकार कर गाउवालों के सामने आवाज दिये तो उस गाउव का एक जवान तयार हो गया गोली खाने के लिए लेकिन वो कौन माई का लाल था गहुर करने की बात है कौन था जो गोली खाने के लिए गाउवालों में से तयार हो गया की अरे ख़ड़ा हो के पन्डी तजी एक कब बोले हसा भाना वा अरे उन्ही गावालों में से पंडी जी तम तमा कर खड़े हो गए और ललकार कर आवाज दिये के रे बाबु साफ पूरे गाव की इज़त की बात है तो आप पकेले क्यों गोली खाएंगे अरे वो पंडी जी ललकार कर गावालों के सामने करते है क्या अरे खड़ा हो के पंडी तदिये का बोले हाँ सामनावा अरे सात बात हमारे लाला नावा कर गमनी दानावा अरे वो पंडी जी तम तमा करावा दिये की बाबु साहब मेरे पास भगवान साथ लड़के दिये हैं साथ लड़कों में से एक लड़का मैं आपको देता हूँ गाओ के नाम पर गोली खाने के लिए बाबु साथ लड़कारे की शाबस पंडी जी शाबस अधन्यवाद की पात रहे लेकिन है कोई माई का लाज तो इस गाओं से दूसरा जब और तयार हो जाएं तो दूसरे नमर पर कौन तैयार हुआ कि बोले येक यादो जी तवस्सीन वा भुलाई कि चार बेटा में से एक देवारसाई उन्ही गावालों में से कियादो जी तम तवाकर खड़े हो गए कहाँ अगर एक लड़का पंडी जी का तैयार है तो मेरे पास भगवान चार लड़के दिये है चार लड़कों में से एक लड़का मैं भी देता हूँ आपको शहीद होने के लिए ठाकुर दुर्विज्य सिंग काते हैं शाबस मेरे गाओं के जवानों शाबस अरे एक लड़का पंडी जी का तैयार हो गया दूसरा लड़का याज भाई का तैयार है लेकिन है कोई माई का लाल तो इस गाओं से तीसरा जवान तैयार हो जाए तो तीसरे नम्मर पर कौन खड़ा हुआ गोली खाने के लिए कि बोले एक बाबू सहबसी नवा भुलाई कि पाँच बेटा में से एक देबाहर अप्ताई अरे या सियान वरसी नया नवा करब बली दनवा है ठाकुरी मेरे दोस्तों कुल तीन लड़के तैयार हो गये एक लड़का पंडी जी का एक लड़का बाबू सहाब का और तीसरा लड़का या दो भाई का फिर ठाकुर्दुर्विजे सिंग ललकार ते है कि है कोई माई कलाल तो मेरे गाव से चोथा जवान तैयार हो जा चोथी गोली खाने के लिए पूरे गावाले जुटे थे उन्हीं गावालों में से एक बुड़्धा मुसलमान तैयार होता है और ललकार करके वो बुड़्धा मुसलमान कहरा कि ठाकुर्दुर्विजे सिंग अरे ठाकुर्दुर्विजे सिंह आपको छे जवालों की जरूरत है ना बीबी रावाज के रिवालवर में छे गोलिया है ना तो मेरे पास भगवान छे लड़के दिये है मैं गाव के नाम पर अपना छो लड़का देता हूँ गोली खाने के लिए मैरे दोस्तों जब इस बात को सुनते है ठाकुर्दुर्विजे सिंह का तेर्शावस सावस रे मुसल्मान भाई सावस लेकिन नहीर भईया मुझे तो ये परिवार से एक ही लड़का चाहिए तो ये लड़का मुसल्मान भाई का भी तयार हो गया और फिर ललकारते हैं तो एक ललका उसी गावालों में से और तयार होगा, कुल पाँच ललके तयार होगे था कुर्दुर विजे सिंग को छठमा जवान चाहिए, बीबी रावट की छठमी गोली खाने के लिए, अंतिम गोली खाने के लिए ललकार ते हैं कि है कोई माई का लाल इन गावालों में से तो छठवा जवान तयार हो जाए लेकिन पूरे गावाले जुटे थे प्रेमियों बिल्कुल शांती का वाता वरण सब लोग नीचे गर्दन जुका लिए छठवी गोली खाने के लिए कोई नहीं तयार हो तो देखते है ठाकुर साहब कि मेरे गाव का सबसे गरीब आदमी बिल्कुल भया मेरे बिल्कुल पीछे से ख़ड़ा हो रहा है और वो तो रो रहा है कुछ कहना चाहता है ठाकुर साब गौर से सुनने लगे, ओ गरीब आदमी कौन था और क्या कहा ठाकुर साब हुए। अरे वो जग्गु हरजन रोकर कह राय कि बाबु साब। सुनी सुनी बाबु साब। मानी मोरी बतिया हु। हरे बोला जग्गु हरी जलनीर भरी की नया नावा। बाबु साब। आपको एक ही लड़के किया उन्हें जरूरत है। तह मरत गोदिया में सात गोछो करिया हो। अरे दिहला बीधाता की वल एक ही लाला नावा। इज़त और आवर उपर गवा जूट लबातें। तव हो लाला देई देवर गाव के करनावा। अरे बाबु साब मेरे पास सात लड़किया है। सात लड़कियों में एक ही लड़का है। लेकिन आज पूरे गाव के इज़त की बात है, शान की बात है, मर्यादा की बात है। तो मैं अपना वो भी लड़का आपको दिये देता हूँ सीने में गोली खाने के लिए मेरे दोस्तों ठाकुर्दुर्विजे सिंग लड़कार ते कि शावस मेरे गाव से छे जवान तयार हो गए बाबु साब का लड़का, पंडी जी का लड़का, यादो भाई का लड़का, मुसलमान भाई का लड़का, हर्जन भाई का लड़का एक लड़का योज तो ठीक है इस वक्ते आप लोग अपने अपने घर चले जाएए और कल मेरे दरवाजे पर ठीक आठ बजे अपने अपने लड़कों को भे दीजेगा गोली खाने के लिए सीने में इस लिए कि बीबी रावाट उसके रिवालवर में छे गोलिया होगी रिवालवर कंधे में होगी गाउ से किसी भी लड़की को पकड़ कर ले जाने के लिए ठीक नौ बज़ आएगा सभी लोग अपने अपने घर चले गए प्रेमियों लेकिन वो जग्गु हर ज़र अपने घर जब पहुनता है साथ लड़कियों में सबसे बड़ी बीटिया मुनिया से कहरा रहे बेटी मुनिया कल मेरा बेटा गाउ के नाम पर गोली खाने जाएगा ठाकुरसाग के दरवाजे पर मुनिया कही कि अरे बाबू अरे बाबू साथ बहिन में एक का भाई अवो के भी आप गोली खाए वदे का करके आवा थवा बाबू तपने भाईया के हम गोली खाए नहीं जाए दे बाबू नहीं जाए दे बाबू नहीं जाए दे बाबू नहीं जाए दे अरे वो मुनिया रो रो करके अपने बाबू जगु हर जेन से कह रही है क्या जी का तू कही लाए बाबुजी घर कदिया नावा गईले हो जी कदिया नावा गईले हो जी का तू कही लाए बाबुजी घर कदिया नावा गईले हो आटे मुनिया रोकर के अपने बाबू जगू हरजन से करे कि बाबू जी साथ बही निया में ये कही बीरा नावा के यह हमरे दूआрь के बया, बया कहा बोलाई भै होई जय घारावाया नार तो होता सभी रवाय बाबू जी जय हा सबारिया बीच हो जूजे अरे बाबुजी अपने भाईया के गोली खाये नहीं जाये दे धीरे धीरे सबेरा हो गया गाउ के पाँच जवान ठाकुर दुर्विजे सिंग के दरवाजे पर इकथा हो गये गोली खाने के लिए ठाकुर साब देख लिए कि बीबी रावट अपने रिवालवर में गोलिया भर करके रिवालवर लेकर के गाउ की तुरह पा रहा है किसी एक लड़की को पकड़ करके ले जाने के लिए वक्त पर पांच लड़के तैयार हैं लेकिन छटवाज जग्वु हर्जन का लड़का तो नहीं आया लेकिन वो लड़का क्यों नहीं आया जब गोली खाने जाने का वक्त हुआ मुनिया अपने भाई को कमरे के अंदर बंद करके बाहर से ताला लाग कर देती है और वो मुनिया तो खुद उधर ही जा रही है जिधर से बीवी रावट आ रहा था ठाकूर साब देख लिए आवाज देते है के रे मुनिया ये गाओ के पांच जबान जुटे हुए है मेरे दरवाजे पर वो देख बीवी रावट आ रहा है चठवा तेरा भाई नहीं आया अरे उसके जगर पे चठवी गोली कौन खाएगा लेकिन मुनिया तो ठाकूर दुर्विज्य सिंग की बात को यहनु सूनी बना करके अरे वो तो भागती ही उभर ही जा रही है जिधर से खुद बीवी रावट आ रहा था ठाकूर साब देख लिए मुनिया गई बीवी रावट के पास और कहती क्या है की जाकर मुनिया बोली है रावट से की देखा लवके भीड़ा बढ़िया अगववा का लोगा मोरे जूटला आजदी है तो हारा के मार का वो हरमती जा हमरे भाबुजी कहिला चरा लिया तो हरी हो चूँए मेरे दोस्तों ठाकुर साब देख रहे हैं अरे मुनिया भागती हुई उधर ही गई जिरस बीवी रावट आ रहा था जाकर के बीवी रावट से मुनिया कहती के रे रावट बाबु वो देखिये आज मेरे गाउं के लोग लाठी भाला गरास लेकर कई कठा है अरे आज मत जाएे मत जाएे बाबु आज आज आपको झानते मार देगे मेरे गावट बीवी रावट जब सुना तो सोचा कहाऊगा अरे मुझे तो एक हसीना की जरूरत एक लरकी की जरूरत एक सुंदरी की जरूरत और ये अपने आप जब मेरे पांस चली आए याई तो फिर आज़ाबंद कर दिया जहाँ उसका बिस्तर लगा था मुनिया लड़की को बगल में बैठा लिया अपने बिस्तर पर और कह नहींकि रहें मुनिया अब आजरा संबोज मस्ती आजा मुनिया कही रावट बाबू इस कमरे के अंदर और कोई तो नहीं है इस बंगले के अंदर केवल हम और आप तो इतना घबराते के वजल दिवाजी क्या है एक काम कीजिए रावट बाबू मुनिया कह रही है कि एक काम कीजिए रावट बाबू कि अरे आप भी निवस्त्र हो जाएए मैं भी निवस्त्र हो जाओं तो फिर मजाया जबाबू जी बीवी रावट अपने रिवालवर को खूटी पर तांग दिया अपने वस्त्र को निकाल लहा है जब उसकी आख धपती है तो मुनिया लड़की उस समय चलाकी कर गई उतार करके खूटी पर से रिवालवर बीवी रावट के सीने में सता करके ललका वरती है कि अरे बो नीच कामी पापी हत्यारा मैं उस देश की बाला हूँ जिस देश में गंगा बहती है जहाए राणा सिवाउधम सुभास पैदा हुए महात्मा गाधी पैदा हुए सीता सावित्री लक्षिमी भाई पैदा हुई भारत माता की यिन कलाक पैयावाज लगा करके वो मुनिया ठाट ठाट तीन गोली बीवी रावट के सीने में छोड़ देती है जब तीन गोली बीवी रावट के लगल दतवा चियार के ख़करा मतिन पसरी लग मुनिया कला रे इती एकदम से मौर गयल सोचले की आए हाई ठाकुर दुर्विजे चच्चा यही के मारा बदे छठे जवान जुटा होत्रहल और हम ते अकिले में मरली की मर्यल इक ख़वरिया अगर चल करके ठाकुर दुर्विजे चच्चा से गाउ में कहब तो चाचा दूड करके हमके गोदी उठा लियन प्यार दे में लगी है मेरे दोस्तों यही सोच कर मुनिया दरवाजा खोल करके और गाउक तरफ बड़े तेजी के साथ भगी है तो बीबी रावट के दरवाजे पर उसका एक पहरी पहरा दे रहा था मुनिया को जब भागते हुए देखता है अरे वो राज समझ गया अपनी बंदूक उठा करके और मुनिया पर गोली चला दिया जब मुनिया पर गोली चला दिया बादू वो गोली मुनिया विचारी के लग भी गई लेकिन किसी तरह से लड़ खडाती हुई वो विचारी भागते भागते वहां तक गई जहां ठाकुर दुर्विजे सिंगाओं के पाँच जवानों को लेकर के गोली खाने के लिए इंतजार कर रहे थे दोर करके मुनिया ठाकुर साथ के चरण को छुना चाती है ठाकुर साथ कहरे नीच पापी जिसके लिए मेरे गाओं के पाट पाट छेचे माई के लाल अपनी जवाने लुटाने के लिए तैयार थै और तू अपने आप जाकर के बीवी रावाट के पास गाओं की जित बेच दी और आई है मेरे चलन को छूने के लिए मुनिया उसमें रोकर कहते कि ठाकर दुर्वी जे चचा मत पापिर हो नीच हूँ चाचा लेकिन मेरे शरीर को मत छूए पर मेरी एक बात तो छोटे से सुन लीजिए मरते वक्त मुनिया रोकर कि ठाकर दुर्वी जे सिंग से का रही है क्या कि जन छुलाए पापि न कई जन छुलाए पापि न कई बादा नवा हमारे बाबुजी अमारी के यही लित्तो हर दुश्मान वा हमारे बाबुजी कि ये कही बिरानावा के सात गो बहिली आ हो आहामा मरी जाई बसब मिटी जाई हा परशन या हो हर एच्छ बहिली के बजी गई ला बिरानावा हमारे बाबुजी और ये ही बददेवा गई ली जन वा हमारे बाबुजी चाचा मेरे सरीर को मत छुई ये लेकिन एक बात सुनिये चाचा की तो हर दुश्मन मार क्यावत है ये बात जब ठाकुर दुर्विजे सुने है कहा बारे भी थिया शावस गाओं की जित बचाली भी थिया दोर करके ठाकुरसा मुनिया को गोद में उठा लिये और सीने से लगा कर उसे प्यार देना चाहते हैं तब तक क्या हुआ कि दोर के ठाकुरसा वलहला गोदिये में उठाई हो अब प्यार देवल चाहत वले मुनिया काला देखाई हो कि गोदिया लेता उरी गईला परा नवा हमारे बाबुजी ठाकुरसाब जो ही मुनिया का उठा कर सीने से लगाए है तब तक मुनिया के प्राण पखेरो निसर गए बाबुजी गावालों के आँख से जर जर यासु चले लगी समलाते है ठाकुरसाब कि रे गावालों क्यों उते हो अरे मुनिया मरी नहीं बलकि अमर हो गई इसलिए कि सितारे कहते है कि नचाद बदला है नगगन बदला है लास वही है यारो यह तो सिर्फ कफन बदला है मुनिया के नाम पर गावाले एक मंदिर बरवाए वो मंदिर आज़ भी निशानी में है वर्स में उसके नाम पर लोग मेला देखने के लिए उसके आदास के लिए जुटते हैं तर बदला के लिए मुनिया को पुकाया हूँ है तो गुरु विहारी गुरुगने सोय अमन हो गई बाला राम लाल गुरु बच्च चंद्रिका जी को पिहाई माला हो खुरों की कौन होली खेलेगा अरे बेचर कभी के सौजर लगया दूके जोली झाल